Hey guys, welcome to Abhinia auto vlogs. मेरा नाम है अभिषेक और आज हम लोग बात करने वाले हैं Mahindra XUV 700 के बारे में। मैं आप लोगों को बता दूं कि Mahindra XUV 700 का first batch dealerships पर आना स्टार्ट हो चुका है। ये कोई फ्रीडम ड्राइव यूनिट्स नहीं है, ये वो यूनिट्स हैं जो कि आपको test drive और डिस्प्ले यूनिट्स के तौर पर अपने नियरेस्ट dealership पर देखने के लिए मिल जाएंगी। मैं आप लोगों को बता दूं कि Mahindra XUV 700 की जो ऑफिशियल bookings है वो सेवेंथ अक्टूबर से स्टार्ट होनी शुरू हो जाएगी, बट अनऑफिशियल जो इसकी bookings है वो ऑलरेडी डीलरशिप्स लेना स्टार्ट कर चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो इमेजेस हैं वो यहाँ पर कैप्चर हुई हैं Mahindra XUV 700 की, जो कि dealership yard पर देखी गई हैं। इसका क्रेडिट जाता है team B H P dot com को। गाइस, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसे ही आपको अमेजिंग अपडेट्स इस चैनल के ऊपर मिलते रहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ इमेजेस इसके इंटीरियर की भी लीक हुई हैं जो कि dealership पर ही कैप्चर की गई हैं। जो इसका इंटीरियर है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक दे रहा है और कस्टमर्स को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आने वाला है, क्योंकि Mahindra XUV 700 के अंदर आपको मिल रहे हैं काफ़ी सारे अमेजिंग फीचर जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो इसके ड्राइव मोड्स है वहाँ पर आपको ग्लो होता हुआ जो नॉब है वो भी देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। साथ ही जो इसकी इंफोटेनमेंट डिस्प्ले है वो भी काफ़ी ज़्यादा लार्ज है। साथ ही सॉफ्ट पैडिंग के साथ जो लेदरीड वर्क है वो भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। मैनुअल एंड ऑटोमेटिक दोनों के साथ आपको अवेलेबल मिल जाएगी। साथ जो इसकी रूफ लाइट्स हैं वो आपको प्रॉपर एलईडी वाली मिलने वाली है, हालांकि जो इनका ग्लो है वो प्रॉपर वाइटिश यहाँ पर देखने के लिए नहीं लग रहा है। अगर आप इसके लास्ट रो देख रहे हैं जिसकी इमेजेस कैप्चर हुई हैं, यहाँ पर आपको जो ब्लोइंग वेंट है वो यहाँ पर मिल जाता है। साथ ही रोटरी नॉब मिल जाता है, जिससे कि आप जो इसके वेंट है एसी के उसका जो फ्लो है वो आप खुद एडजस्ट कर सकते हैं। रियर एसी वेंट्स भी हमें मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो वेंट है उसके नीचे ही हमें मिल जाता है एक सी टाइप चार्जिंग पोर्ट, जो कि अब न्यू फ़ोन्स के अंदर आ रहा है। सो महिंद्रा ने उसको देखकर यहाँ पर जो यूएसबी पोर्ट है वो सी टाइप दिया है, जिससे कि कन्वीनियंस मिल पाए कस्टमर्स को। साथ ही जो मोबाइल होल्डर है वो भी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। जो इसके डोर्स हैं वहाँ पर हमें वुडन फिनिश मिल जाती है, जो कि सॉर्ट ऑफ टेक्सचर वर्क हमें यहाँ पर मिल जाता है। सो गाइस, ये था मेरी तरफ से एक अपडेट कि अब आपको XUV 700 dealership पर देखने के लिए मिलने वाली है जल्दी, जो कि सिलेक्ट dealership पर अब तक आ चुकी है। सो गाइस, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं XUV 700 को dealership में देखने के लिए। कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे अमेजिंग अपडेट आप लोगों से मिस ना हो। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care, be safe and bye bye.